Hello friends, welcome to my new channel Nisha Raj blog knowledge mall. और आज की जो टॉपिक है मेरी वो है कि मैंने जब अपना पहला वीडियो बनाया था, अपलोड किया था, तो मेरा पहले का सेटअप कैसा था, मैंने किस तरह से वीडियो की शुरुआत की। जैसा कि मैंने पहले भी बता दिया है आपको कि यूट्यूब चैनल जब मैंने स्टार्ट किया था तो बहुत सारी knowledge नहीं थी कि कैसे वीडियो बनाया जाता है, कैसे अपलोड किया जाता है, बहुत कम knowledge थी। तो जैसा जितना हिसाब से knowledge था उसी हिसाब से मैंने अपने चैनल को स्टार्ट किया। बट हाँ, उससे भी ज़रूरी चीज़ ये मैं बता दूँ कि जब मैंने चैनल को स्टार्ट किया था तो मैंने बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं किया था। जैसे कि जैसे ही माइंड में जब चैनल की बात आती है कि चैनल ओपन करना है तो काफ़ी सारे क्या करते हैं लोग, आ, बहुत कम से कम साठ हज़ार सत्तर हज़ार इन्वेस्टमेंट कर देते हैं, फिर जाके चैनल शुरू करते हैं, फिर नहीं मन लगा तो छोड़ देते हैं कि नहीं नहीं हो पा रहा है चैनल, तो इस तरह से आपका इन्वेस्टमेंट बेकार चला जाता है। तो मैं ये नहीं कह रही कि सारे बिजनेस को आप जीरो इन्वेस्टमेंट में से शुरू करो, लेकिन आ, मैंने जो चैनल स्टार्ट किया उसमें इन्वेस्टमेंट मैंने कुछ भी नहीं किया, मात्र डेढ़ सौ से दो सौ रुपये के आसपास मैंने किया उसमें, बाकी कुछ भी नहीं किया। और उसी से मैंने अपना चैनल स्टार्ट किया और आज धीरे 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 करके ग्रो करते चली गई। तो शुरुआती में जो मैंने मुझे ज़रूरत थी किन चीज़ों की, जैसे मैंने डिसाइड किया था कि मुझे पढ़ाई पढ़ाना है, तो अब बात आती है दिमाग में कि जब मैंने देखती थी सबका चैनल तो सभी बताते थे डिजिटल बोर्ड वगैरह पे सबके पास ग्राफिक्स पेन वगैरह होते थे, प्रोजेक्टर वगैरह होते थे। तो अब अगर मैं उस टाइम ये सोची रहती कि मुझे प्रोजेक्टर होना चाहिए, डिजिटल बोर्ड होना चाहिए, ग्राफिक्स पेन होना चाहिए, तभी मैं शुरू करूँगी, तो अब तक भी मैं स्टार्ट नहीं की होती। तो उस टाइम मैंने सिर्फ डेढ़ सौ रुपये की जो आती है ना वो फ़ोटोकॉपी करने वाली ए फोर साइज़ की पेज, वो मैंने ख़रीदा था, और कुछ स्केच पेन मैंने मार्कर ख़रीदा था लिखने के लिए। सबसे पहले यही दो चीज़ें मैंने ख़रीदी थी। उसके बाद मैंने अपना एक डीआईवाई ट्राइपॉड बनाया था, ना कि मैंने कोई अमेज़न वगैरह से नहीं लिया था ट्राइपॉड भी, क्योंकि मैं वो भी पैसे इन्वेस्टमेंट नहीं करना चाहती थी। बस मैं ये चाहती थी जितना कम से कम हो सके उसी के पैसे मैंने धीरे धीरे करके चैनल में ही इन्वेस्टमेंट करते चली गई। दूसरी बात आती है कि knowledge कैसे इंक्रीज़ होता है, तो उसके लिए तो टेक्निकल चैनल है बहुत सारे, जो भी चीज़ें दिक्कतें आती है तो आप टेक्निकल चैनल पर सर्च करके देख सकते हो, या फिर जैसे जो जो आप दिक्कत को फेस करते जाते हो तो, तो आप उससे सीखते चले जाते हो। कुछ चीज़ें हमें हमारे सब्सक्राइबर सिखा जाते हैं, बहुत सारी चीज़ें कि जब आप वीडियो अपलोड करते हैं तो आपके सब्सक्राइबर आपको कमेंट करके बताते हैं कि आ, आपने जो इस तरह से बताया वो वैसा नहीं होना चाहिए, आ, ये आपका ऐसा होना चाहिए। फिर आ, फिर जब आप दूसरी वीडियो अपलोड करते हैं तो फिर आपको उसमें आ, कमी आपको बताते हैं कि ये ऐसा नहीं होना चाहिए। तो आप धीरे धीरे क्या करते हैं उसमें सुधार करते चले जाते हैं, क्योंकि आ, जो चैनल बनाया जाता है जितना आ, कि जितना भागीदारी रहता है यूट्यूब में जो वर्क करते हैं उनका, उतनी ही भागा भागीदारी रहती है उनके सब्सक्राइबर का। उनका भी महत्व तो बहुत ज़्यादा है, कम नहीं है, क्योंकि सब्सक्राइबर अगर उनकी वीडियो में धीरे धीरे करके कमेंट करके सुधार ना अगर लाने को बोले तो निखार नहीं आएगा। यूँ कहा जाए कि हमारे जो सब्सक्राइबर होते हैं वो भी हमारी वीडियो में धीरे धीरे करके निखार लाते चले जाते हैं। जैसे कि मैंने first video जब अपलोड किया था तो उसमें उस टाइम मैं आ, बिल्कुल ऐसे कैमरा कोई पकड़ के रहता था और मैं नीचे पढ़ाती थी इस तरीके से, तो वीडियो काफ़ी हिलता डुलता था। तो कमेंट करते थे या फिर कोई जो हमारे रिलेटिव देखते थे वो ही कह दिया करते थे कि आप वीडियो काफ़ी ज़्यादा हिलता डुलता है, आप उसे ठीक करें। तो फिर उसके लिए सोचा जाता था कि इसके लिए क्या उपाय करनी चाहिए इस तरह से करके। आ, फिर जब वो हो जाता था तो जब मैं पहले मैं आपको दिखाती हूँ एक जो ये ए फोर साइज़ की थी आ, ये पेज, इसमें मैं क्या करती थी, यहाँ पे क्वेश्चन मैं लिखती थी, यहाँ पे क्वेश्चन, और यहाँ एक में कम से कम मैं तीन क्वेश्चंस को लिखा करती थी, आ, जैसे कॉपी में आप बनाते हैं ना, बस उसी तरह से। और इसी में मैं जब बताती थी तो यहाँ पे बहुत गंदा लगता था वो देखने में। आ, तो मेरे जो रिलेटिव थे उन्होंने ही फ़ोन करके कहा कि ऐसे जो रिलेटिव क्या वो मेरे भैया थे, मेरे भैया यानी कि मेरे हस्बैंड के भैया थे, तो उन्होंने बताया कि ये जो आप एक पेज में तीन करके बताते हैं तो उसे ना आप एक पेज में एक क्वेश्चंस को बताइए ताकि वो क्लीन लगेगा और काफ़ी अच्छा लगेगा देखने में। तो दूसरे ही दिन आ, मैंने फिर इस तरह से बताना शुरू किया कि एक पेज में एक क्वेश्चंस, ओके। आ, तो ये थोड़ा सा आ, बात हुआ। फिर इसी तरह से करके धीरे धीरे कभी वो फ़ोन किए, कभी वो फ़ोन, कभी मेरे सब सब्सक्राइबर, उनकी तो बहुत अहम भूमिका होती है आ, हर चीज़ में वो, और उससे भी अहम भूमिका हैटर्स की भी कम नहीं होती है, जो कि बहुत निगेटिव चीज़ें लिखते हैं। तो निगेटिव चीज़ें लिखते हैं तो हम उन्हें पॉजिटिव में लेते हैं कि हाँ अगर उसने ऐसा कहा तो क्यों कहा, तो उस चीज़ में हमें आ, सुधार आ, लाने की कोशिश करते हैं। तो अब मैं दिखाती हूँ आपको अपना सेटअप। तो उसके लिए जब मैं जब भी कभी मैं वीडियो बनाती थी तो उसके लिए सबसे पहले ये ऐसे ऐसे करीबन दो तीन रहते थे मेरे पास इसके सारे कलर के ये रहते थे। और फिर मेरे पास रहते थे ए फोर साइज़ की पेजेस, ये काफ़ी अभी देख सकते हैं आप, ऐसे ऐसे बहुत सारे हैं। ये जब तक मेरा मोनेटाइजेशन वगैरह हुआ उन सारे के लिए ऐसे ऐसे करीबन दो से तीन चार होंगे और रखे हुए, मैंने सिर्फ इतना ही निकाला आपको दिखाने के लिए। तो ये हुआ करते थे। और एक चीज़ है मुझे ये ज़रूरत पड़ती थी ताकि ये सरफेस प्लेन हो और जब मैं इस पर लिखूं तो किसी तरह के उबड़ खाबड़ रहे तो मतलब राइटिंग ऐसे भी मेरी कोई अच्छी नहीं है। और एक और चीज़ है मैं दिखाती हूँ आपको, ये है मेरा डीआईवाई ट्राइपॉड। इसे ना मैंने फ़्लिपकार्ट से मंगाया ना मैंने अमेज़न से मंगाया है, कहीं से भी नहीं। ये मेरा डीआईवाई है और जो कि मेरे हस्बैंड ने बनाया है। अब मैं दिखाती हूँ इसका सेटअप। ये इस तरह से और मेरा जो उस समय कैमरे का काम करता था वो था ये फ़ोन, स्मार्टफोन मामूली सा, जो कि आप हमेशा बात करने वगैरह के लिए यूज़ करते हैं, ये था लेनोवो का। और इसी से मैंने मोनेटाइजेशन भी करवा लिया अपना वीडियो। और मोनेटाइजेशन क्या, मोनेटाइजेशन के काफ़ी दिन बाद तक मैंने इसी से वीडियो बनाया। उसके बाद फिर जाके ग्राफिक्स पेन लिया तो मैंने उस पर वीडियो बनाना स्टार्ट किया। तो ये जो ट्राइपॉड बनाया गया था, ये जैसे फ़्लिपकार्ट वगैरह आप लाते हैं तो उसमें जो कूट वगैरह आता है उसी से ग्लूगन से बनाया था मेरे हस्बैंड ने। और ये यहाँ पे कटिंग किया गया था ताकि इसका जो कैमरा है ना यहाँ पे रखा जाए तो नीचे का सरफेस पूरा आना चाहिए। तो ये इसी के हिसाब से बना हुआ था। ये देखिए, जब इस पर इस तरह से रखा जाता था तो ये बिल्कुल फिक्स हो जाया करता था। और यहाँ पे इसे फिर ये लिया जाता था इस तरह से, और कैमरे को इस तरह से सेटिंग किया जाता था कि ये पूरा पेज यहाँ पे बिल्कुल क्लियर आना चाहिए। फिर यहाँ पे मैं ये पेज रखती थी इस तरीके से, और फिर ये स्केच पेन लेती थी और इस तरीके से मैं यहाँ पे बताती थी। और यहाँ पे देखने का काम ये मेरे हस्बैंड रहते थे और वहीं देखते थे कि कहाँ से कटिंग हो रहा है, कहाँ पे क्या है नहीं है, और यहीं पे मैं इस तरह से वीडियो बनाया करती थी। और ये देखिए, मैंने आपको कैमरा ऑन करके बता दिया है कि इस तरह से कैमरा ऑन करके और सेटिंग किया जाता था। नीचे को आप इस तरह से एडजस्ट में कर लिया करती थी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि महेंद्र तथा सुरेंद्र क्रमशः बारह हजार तथा नौ हजार रुपया लगाकर एक व्यापार में साझेदार हो गया। तीन माह बाद सुधीर भी पंद्रह हजार रुपया लगाकर उनके व्यापार में सम्मिलित हो गया। पंचानवे सौ रुपया के अर्धवार्षिक लाभ में सुधीर का लाभ कितना है? तो आइए, महेंद्र, सुरेंद्र और बाद में आया सुधीर, इन तीनों ने मिलकर व्यापार किया है। तो सबसे पहले महेंद्र और सुरेंद्र ने व्यापार को शुरू किया। महेंद्र बारह हजार रुपया लगाकर और सुरेंद्र नौ हजार रुपया लगाकर। अब कहा गया कि तीन माह के बाद, तीन माह के बाद सुधीर भी पंद्रह हजार रुपया व्यापार में लगाया और व्यापार में सम्मिलित। व्यापार कितने दिनों तक चला? तो कहा गया कि अर्धवार्षिक लाभ, अर्धवार्षिक कहने का मतलब है।
और जैसे कि कुछ स्टूडेंट होंगे जो कि हमारे स्टार्टिंग से ही जुड़े हुए होंगे, तो पहले के वीडियो में जितने सारे कमेंट आते थे कि मैम आपका जो राइटिंग है काफ़ी अच्छा लगता है, ये आ, आपने देखा होगा कि ये जो क्वेश्चंस लिखे हुए रहते हैं तो मैं क्वेश्चन को सेलेक्ट करती थी, बट ये मैं लिखती नहीं थी, ये मेरे हस्बैंड की राइटिंग है। आ, उनकी राइटिंग ऐसे भी काफ़ी अच्छी है, मेरी राइटिंग बहुत अच्छी नहीं है, आप देखेंगे तो पढ़ के बहुत गंदा लगेगा। तो ये वही लिखते थे और इतने सारे कमेंट आते थे भर भर के कि आपकी राइटिंग बहुत अच्छी है, बहुत प्यारी है, बहुत अच्छी है। आ, तो आ, मैं उन्हें बता दूं कि ये मेरी राइटिंग नहीं, मेरे हस्बैंड की राइटिंग थी। तो उन, उनके जितने भी कमेंट आते हैं वो मेरे हस्बैंड के लिए थे।
और ये था मेरा सेटअप जो कि मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया। आप, मैं ये नहीं कहूँगी कि आप भी ऐसे ही शुरू कीजिए, आपको भी जिस हिसाब से आपके पास इन्वेस्टमेंट करने को पैसे हैं आप उस तरह से इन्वेस्टमेंट करें अपनी और उस हिसाब से अपना चैनल को स्टार्ट करें। और आगे जैसे ही आप स्टार्ट कर देते हैं, ऐसा नहीं कि जिस दिन आपने वीडियो बनाया और वैसा ही आपका वो बहुत बेस्ट वीडियो बना, नहीं, आपके हिसाब से तो वो बहुत ही दुनिया का सबसे बेस्ट वीडियो होगा। जैसे कि मेरे लिए मेरा पहला वीडियो सबसे बेस्ट था, लेकिन जब आज मैं देखती हूँ उस वीडियो को तो मैं खुद उसे देख भी नहीं पाती उस वीडियो को, कि पता नहीं कैसे लोग उसे देखकर नाइस वीडियो कहते थे। तो इस तरह से आप धीरे धीरे, अभी भी ऐसा नहीं कि अभी भी बहुत महारत हासिल हो गया, नहीं, अभी भी आप लोगों के जैसे जैसे कमेंट आते हैं मैं वैसे वैसे अपनी वीडियो में सुधार करती जाती हूँ कि नहीं आ, सब्सक्राइबर को ये चाहिए, सब्सक्राइबर को आ, ये यहाँ पे अच्छा नहीं लगा। जैसे कि अभी आ, मैं जब बनाती हूँ ग्राफिक्स पेन पे तो कुछ स्टूडेंट कमेंट किया था एक स्टूडेंट ने कि मैम जब आप मैथ्स जब मैं बता रही थी तो मैम आप ब्लू वाले से बताएं, रेड से अच्छा नहीं लगता। तो अब से ध्यान रहेगा कि मैं रेड से बिल्कुल भी नहीं बताऊंगी, रेड का कभी यूज़ नहीं करूंगी, मैं हमेशा ब्लू से ही बताऊंगी। तो इस तरह से छोटी छोटी बहुत सारी बातें हैं जो हमारे सब्सक्राइबर हमें सपोर्ट करते हैं, हमें बताते हैं कि आप अपने वीडियो में ये इंक्रीज़ कीजिए, ऐसा कीजिए, वैसा कीजिए, तो उनकी बहुत ही अहम भूमिका होती है, जिस जैसे कि हमारे सब्सक्राइबर के लिए भी हमारे लिए बहुत अहम भूमिका। तो ये था मेरा आज का वीडियो कि मेरा पहला जो वीडियो था उसका सेटअप कैसा था या पहले का सेटअप मेरा कैसा था वो मैंने आपको दिखा दिया। अब मैं मिलती हूँ अगले नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ यूट्यूब के जर्नी के लिए। और जो मतलब कि स्टार्ट करना चाहते हैं कि हाँ यूट्यूब को स्टार्ट करना है, तो अगर हमारे वीडियो से आपको कुछ हेल्प मिले तो वो मेरे लिए खुशी की बात होगी। तब तक के लिए धन्यवाद।